आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello बच्चों, what question says here, half life of substance is 5 days, initial activity is 2.56 into 10 power minus 3. After some time activity is 2 into 10 power minus 5, then the value of that time will be option given 35 days, 15 days, 20 days और 27 days. तो यहाँ पर देखिए बच्चों एक्टिविटी दी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हाफ लाइफ ऑफ सब्सटेंस दिया हुआ है, ठीक है। कैपिटल टी को अगर हाफ लाइफ मानते हैं तो ये दिया है 5 डेज, ठीक है। और इनिशियल एक्टिविटी, एक्टिविटी को are not से रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो 2.56 into ten power minus three disintegration per second इसका यूनिट होता है, ठीक है। तो डिस, डिसइंटीग्रेशन या इसको आप लिख सकते हैं डीके पर सेकेंड, ठीक है। और आफ्टर सम टाइम, है ना, टी टाइम पर ये आर हो जाता है two into ten power minus five decay per second, ठीक है। यहाँ यूनिट नहीं दिया है लेकिन ये डीके पर सेकेंड होता है। तो हमको वही टाइम फाइंड करना है, ठीक है। अब देखिए आर जो होता है ना डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एन के, ठीक है। तो अगर हम लोग आर बाई are not लेते हैं तो ये किसके बराबर होगा, N by N naught. N क्या होता है, जो, अ, डीके होने के बाद जो टोटल नाभिक रिमेनिंग हो जाता है ना, टोटल जो नंबर ऑफ न्यूक्लियस है ना, रिमेनिंग न्यूक्लियस, उसकी नंबर होता है। एन नॉट क्या है, इनिशियल जो नंबर था, नंबर ऑफ न्यूक्लियस, उसका नंबर है, ठीक है। तो एन बाई एन नॉट, तो हमारा जो फॉर्मूला होता है, ठीक है, N by N naught is equal to क्या होता है, वन बाई टू और cap, small T by capital T, ठीक है। तो एन बाई एन नॉट के जगह आर बाई are not लिख सकते हैं, one by two T by five हो जाएगा, है ना। हाफ लाइफ जो दिया है 5 डेज दिया है। अब देखिए आर का वैल्यू यहाँ पर कितना है हमारा, two into ten power minus five, ठीक है, two into ten power minus five. R naught हमारा है two point five six into ten power minus three, ठीक है। अब इधर आ गया one by two T power five, ठीक है। अब देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग, और देखिए two into ten power minus five है ना, two into ten power minus five, two into ten power minus five और ये टू फिफ्टी सिक्स करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये बाई हंड्रेड है, है ना, तो टेन पावर टू ऊपर चला जाएगा, ठीक है।
और into ten power minus three हो गया यहाँ से, ठीक है। तो टेन पावर माइनस फाइव और ये टू करेंगे तो क्या हो जाएगा, टेन पावर माइनस थ्री आएगा। तो देखिए ये पूरा यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, one by two T power five. अब देखिए ये टू से इसको कर, कैंसिल करेंगे तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर और टू एट जा सिक्सटीन, वन ट्वेंटी एट। तो यहाँ पर one twenty eight is equal to one by two T by five. अब देखते हैं हम लोग वन ट्वेंटी एट को वन बाई टू के फॉर्म में हम लोग को कन्वर्ट करना है, तो कितना पावर करेंगे तो वन ट्वेंटी एट मिलेगा, तो ये आपको मिलेगा सेवन का पावर करेंगे, है ना। तो one by two is equal to T by five. अब देखिए दोनों तरफ कंपेयर कीजिए, T by five is equal to seven लिख सकते हैं, ठीक है। तो टी इज इक्वल टू कितना हो गया, सेवन इंटू फाइव मतलब सेवन फाइव जा थर्टी फाइव डेज। तो ये देखिए हमको यहाँ पर टी मिल जाएगा, ठीक है, थर्टी फाइव डेज में आर का वैल्यू मिलेगा उतना। तो ऑप्शन यहाँ से देखिए तो option A will be correct. I hope आपको समझ आया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।